बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इस लेक्चर के अंदर हम देखने वाले हैं कि किस तरीके से आप मल्टीपल प्लॉट्स बना सकते हैं लोगों के कोड्स को कॉपी करके। एंड बिलीव मी 99.9999999 में जितने भी 9 लगा लो, लोग दूसरों के कोड्स को कॉपी करते हैं। और यही तो कोडिंग का फ़ायदा है। कैसे, मैं आपको बताता हूँ। जब भी कोई एक पैकेज लिखा जाता है, जब भी कोई सॉफ्टवेयर लिखा जाता है, उसकी डॉक्यूमेंटेशन आती है कि कैसे यूज़ करना है। इसका मतलब है वो पहले आपको टेम्पलेट कोड बताते हैं कि ऐसे यूज़ करें, ठीक है। अब आपको याद रखने की ज़रूरत ही क्यों है जब वो जिसने बनाया वही आपको कोड दे रहे हैं। तो इस वजह से आर या पाइथन या कोई भी आप लैंग्वेज सीख रहे हैं, खासतौर पे आर की मैं बात करूंगा, you don't need to remember everything. इसकी दलील अभी आपके सामने आने वाली है, स्क्रीन में आपके साथ शेयर कर रहा हूँ। अब हम क्या करने वाले हैं, प्लॉट बनाएंगे और कुछ वेबसाइट्स हैं जहाँ पे प्लॉट्स के कोड्स बने हुए हैं, ठीक है। फॉर एग्जांपल मैं यहाँ पे कहता हूँ, say for example pie chart in ggplot2, मैंने ये लिखा और सबसे पहले the R graph gallery, one of the best websites I would say, ठीक है। Are graph gallery ये एक ऐसी गैलरी है जहाँ पे आपको कोड भी मिलता है, आप इसी को अडेप्ट करके अपना प्लॉट बना सकते हैं, ठीक हो गया। Then the second one is this one, STHDA। ये मेरी फेवरेट है क्योंकि इसमें बहुत ही डिटेल में ब्लॉगिंग के थ्रू प्लॉट्स को बनाया गया है। Then आपके पास डेटा नोविया भी है, this is another one, ठीक है। और ये टॉप पे आती हैं गूगल सर्च के अंदर because a lot of people have worked so hard to make these kind of graphs. And then of course हमारे पास there are many other notebooks as well और ट्यूटोरियल्स भी होते हैं जिनमें आपके पास सारे का सारा कुछ होता है। एंड ये जो R guide for NSE statistics है, ये आपको भी हेल्प आउट कर सकती है कि किस तरीके से आपने प्लॉट्स बनाने हैं, स्टाइलिंग गाइड क्या है, इंट्रोडक्टरी क्या है, बाकी सारी चीज़ें क्या हैं। और एक मैंने आपको बुक बताई थी ggplot2 book PDF, ये वाली बुक मैंने आपको बताई थी कि आप अगर इस बुक को मास्टर कर लेते हैं तो आप जिस तरीके से प्लॉटिंग करेंगे, no one can actually beat your data visualization skills. ये मैं नहीं कह रहा, ये जिस बंदे ने ये बुक लिखी है, हार्ले विकम ने, हार्ले विकम, यस, वो कह रहे हैं, ठीक है। हर एक ज्योमेट्री, हर एक चीज़ को भी यहाँ पे बता रहे हैं, so you can read this book. Of course इस बुक के पेजेस हैं 217 और हम लोगों के पास टाइम कम होता है, तो इसका बेस्ट वे क्या होता है, चैट विद PDF में जाके इस बुक के साथ चैट करें, समझ रहे बात की। और उसके लिए सॉफ्टवेयर्स काफ़ी मौजूद हैं ऑनलाइन भी, और बहुत जल्द मैं अपना एक टूल भी लॉन्च करने वाला हूँ जहाँ पे आप चैट विद PDF free में कर सकेंगे। ऑफ कोर्स फ्री में मीन्स कि विद इन लिमिट आप चैट विद PDF कर सकेंगे। There is a website called chat PDF, ये वाली .com, आप इस पर जाके भी चैट PDF कर सकते हैं। ये फ्री में हुआ करती थी but now they are charging something. तो यहाँ पे आप इस PDF को अपलोड करेंगे and then you can ask questions with this PDF। इसकी एग्जांपल मैं दे देता हूँ, यहाँ से मैं इसे डाउनलोड करता हूँ, डाउनलोड्स में इसे रख लेते हैं, यहाँ पे इसको सेव करते हैं और अब मैं यहाँ से क्लिक करता हूँ, ये हमारे पास बुक है, इसको मैं यहाँ पे ले आया। It will take some time PDF को अपलोड करने में, एंड PDF जैसे अपलोड होगी you can open this thing और आपके पास ये काम आ जाएगा। But as I told you already कि आपको पैसे पे करना पड़ते हैं टू do this thing, ठीक है, या साइन इन करना पड़ता है। I won't do anything here, so it's up to you if you want to use. मेरे पास एक और टूल है साई स्पेस के नाम से, आपको पता है। सो मैं इसके ऊपर chat with PDF easily कर लेता हूँ and I can ask questions from there. एक अदर टूल आपके पास मैंने आपको पहले भी बताया था, चैट जीपीटी तो है ही, उसके अलावा harpa.ai है। आप किसी भी वेब पेज पे जाके ये ऐड टू क्रोम आप कर लेंगे, समथिंग लाइक this. जैसे आप इसको ऐड टू क्रोम करेंगे, ये एक्सटेंशन आपके ब्राउज़र में ऐड हो जाएगी and then you can use this, ठीक है, और आप इसी से क्वेश्चन पूछ पाएंगे। सो चैट विद PDF अगर आपसे मतलब बड़ी PDF है तो उसको चैट करने की इजाज़त नहीं देती, but on the other side it gives you multiple other options. और ये typus.io है, ये भी फ्री में आप यूज़ कर सकते हैं फॉर ए लिमिट। मेरे पास इसका प्रीमियम वर्जन है and most of you already have this, तो यहाँ पे चैट विद PDF भी हो सकती है। थर्ड वन is हार्पा, और हार्पा की एक्सटेंशन आप किसी भी वेब पेज पे जाके चला सकते हैं। So these are few things, right. अब चलते हैं आगे, हमने पाई चार्ट बनाना है, ठीक है, और पाई चार्ट बनाने के लिए जो चीज़ें ज़रूरी होती हैं, ये एक पाई चार्ट है हमारे पास, ठीक है, और इस पाई चार्ट को बनाया गया है विद this code, right, ठीक है। अब ये हमारे पास कोड है और हमने पाई चार्ट बनाना है, कैसे बना सकते हैं। इसका एक तरीकाकार क्या होता है, पाई चार्ट एक प्लॉट होता है जो पार्ट्स ऑफ होल बताता है हमें, यानी कि सारे के सारे डेटा का पार्ट। अब इसका तरीकाकार क्या है, मैं ये डेटा सेट उठाऊं, ठीक है, देखिएगा, मैं ये डेटा सेट उठाऊं, ये मैंने सारा डेटा सेट उठाया एंड ये मैंने एक डेटा सेट उठाया, कॉपी किया। अब आपको एक और तरीकाकार मैं बताने वाला हूँ, which is one of the best I would say, and you know it. ChatGPT के ऊपर आप आ गए, ठीक है, यहाँ से मैंने नया ChatGPT 4 omni या प्रीव्यू भी आप ऑन कर सकते हैं। सो कैनवास एक लेटेस्ट आया रिसेंटली, कल परसों ही आया 3 अक्टूबर को, तो आप इसको भी यूज़ कर सकते हैं। बट अगर मैं यहाँ पे कहूँ show me an R code to make pie chart from this data and please also make a pie chart for the data, यहाँ पे मैं डेटा को पेस्ट करता हूँ, ये मेरा डेटा आ गया। मैं यहाँ से इसको बंद करता हूँ, इमेज भी आ जाती है साथ। ये मैंने डेटा यहाँ पे पेस्ट किया एंड you see कि सबसे पहले तो आपको डेटा चाहिए होगा और पांडास एंड ये मुझे पाइथन पे बता रहा है code. It's actually doing this thing for itself. ये खुद जो है प्लॉट मुझे जो बना के देगा वो देगा पांडास के ऊपर या पाइथन के ऊपर, but you can check the code जो मेरे पास आएगा इसके बाद। Let's see, मीनवाइल जब ये काम कर रहा है, we can take another look here, और यहाँ पे प्लॉट्स के अंदर हमारे पास लोड डेटा और ये एक्सप्लोर, इसको मैं बंद करता हूँ एंड यहाँ पे एक नया स्क्रिप्ट मैं स्टार्ट करता हूँ और इसको मैं कहता हूँ Ctrl S 02 pie charts या पाई चार्ट बोल देते हैं। अब ऑफ कोर्स हमने पहले क्या करना है, लाइब्रेरीज करनी है और हमने इंपोर्ट या लाइब्रेरी, उसके लिए करेंगे जनाब लाइब्रेरी करके tidyverse and then of course read Excel, library read Excel, ये दोनों हमने कर लिए। अब हम करते हैं लोड डेटा, लोड डेटा, यहाँ पे df ये आ गया हमारे पास रीड एक्सेल, और हमने यहाँ से GHGs का डेटा लेना है, not GHGs, ठीक है। तो मैं इन दोनों को रन करता हूँ, ये मेरे पास लाइब्रेरीज हो गई, ये मेरे पास डेटा आ गया। मैं इसको df में स्टोर कर रहा हूँ अब, not the other way around. Let's see, ये हमारे पास अभी भी जो है डेटा के अंदर GHGs working directory जो मैं देखता हूँ कहाँ पे, get WD, ये अभी भी प्लॉटिंग के अंदर है, that's fine. Then what's wrong with this, GHGs XLSX read Excel, and मैं इसे रन करता हूँ। Error in utilize unzip file true zip file C OneDrive. Okay, I know what's wrong, मैंने ये ओपन की हुई है, ठीक है, समझ आई बात की। जब आप किसी फाइल को ओपन रखते हैं then वो रीडेबल नहीं होती एक्सेल की, इस लाइब्रेरी की वजह से। Now it's working fine. So ये एक एरर आपका टाइम बचा गई है। मैं यहाँ से इसको रन करता हूँ, ये मेरे पास df आ गया, ठीक है। अब यहाँ पे हमने पाई चार्ट बनाना है, so create a pie chart. अगर आप यहाँ पे भी इसको इंस्ट्रक्शन दे देंगे ना कि किस कॉलम का पाई चार्ट बनाना है, so it will do the task. For example मैं यहाँ पे करता हूँ क्रॉप अंडरस्कोर टाइप का, ठीक है, let's see. और ये गिटहब कोपायलट आपके पास चल रहा है and it will create that plot, but you can also take the same thing from here, ठीक है। और यहाँ से भी आप कोड जो है वो ले सकते हैं। इसने भी एक पाई चार्ट बना के दे दिया हमें एंड इसने पाइथन में बनाया है। तो मैं यहाँ पे कहता हूँ give me R code to do the same thing, I already have the data. अब यहाँ पे चेक करें, हमारे पास ये प्लॉट आ गया ना। You can click on this और यहाँ पे इसका ये वाला जो कोड ऑटोमेटिकली चल रहा है, you can actually save this plot. तो ये भी डूएबल है, ये भी आप पब्लिकेशन रेडी के लिए यूज़ कर सकते हैं। लेकिन एक चीज़ याद रखिएगा, आपका डेटा सेव नहीं होता। चैट जीपीटी जो है वो सेव नहीं करती आपके डेटा को। सेव से मुराद है कि सिक्योर नहीं है डेटा आप जब अपलोड करते हैं। So if it's fine for you to upload the data, go for it, and ChatGPT automatically आपको प्लॉट सारे के सारे बना के दे देगी। You don't need to worry about anything. सबसे आसान तरीका ये है, आर में बनाना है तो of course you have to find out कि क्रॉप का काउंट क्या है और उसकी बेस पे करना है। ये मेरे पास कोड आ गया, मैं यहाँ पे जाके इसे लिखता हूँ और हम आर पे पहले बनाते हैं। तो मैं यहाँ पे इसे पेस्ट करता हूँ, मैं Ctrl+Shift+1 करता हूँ जस्ट टू शो you कि कैसे बनना है। अच्छा, सबसे पहले तो हमने क्रॉप टाइप का टेबल बनाना है। टेबल क्या है आपको पता है ना? टेबल हमें क्या बताता है? यूनिक वैल्यूज, ऐसे ही है। Let's see, मैं क्या करता हूँ आपको यहाँ पे Ctrl+Shift+1 करके पहले डेटा दिखा देता हूँ कि हम क्या करने वाले हैं यहाँ पे। एंड लुक, हमारे पास क्रॉप डॉट टाइप है और क्रॉप डॉट टाइप के अंदर हमारे पास ये सारी चीज़ें हैं। तो पहला काम हम क्या करेंगे, क्रॉप का काउंट लेंगे और of course you can also check के क्रॉप का काउंट है क्या, ठीक है। Let's see, मैं इसको रन करता हूँ एंड it's saying कि object of type closure is not suitable data. Okay, हमारे पास जो एरर आ रही है you know that क्या है, क्योंकि मैंने डेटा कॉपी किया, it should be DF not data, ठीक है। वही बात, नकल के लिए भी थोड़ी सी अकल की ज़रूरत है, that's what we are doing here. So ये देखें, अब आपके पास काउंट आ गया, फेलो 61, ये सारा आ गया, ठीक है। अब ये काउंट हमें बता रहा है कि जब इन सभी को जमा करेंगे that will make a whole pie, right. और ये ऑटोमेटिकली क्या करेगा, उस होल पाई की परसेंटेज या काउंट को देख लेगा। यानी कि इन सबको जमा करने के बाद हमारे पास जो वैल्यूज आती हैं that is the length और एन रो। मैं आपको वो भी करके दिखा देता हूँ। यहाँ पे देखिएगा, एन रो, एन रोस, एन रो, और यहाँ पे DF करते हैं। Let's run this. 650 में से ये सारी डिफ्रेंशिएशन है डिफरेंट चीज़ों की, ठीक है। कुछ यहाँ पे NA भी हैं और कुछ आप देख रहे हैं कि यहाँ पे कैपिटल एंड स्मॉल लेटर के साथ भी आ रहे हैं, which was the error in the data set. समझ आई बात की? इसका मतलब वीट की 79 on 2 ऐसे है। अब ये एरर क्यों है यहाँ पे? When I created that pie chart तो मैंने एक्सेल पे काम किया था। Excel doesn't care about this small letter and capital letters, लेकिन यहाँ पे it is taking care of this. अब मैं क्या करूँगा, सबसे पहले तो GHG के डेटा को ओपन करूँगा एंड इसके अंदर जाके मैंने अब जो क्रॉप टाइप है इस डेटा पे Ctrl+Shift+L दबाता हूँ और यहाँ से सिर्फ और सिर्फ वीट को, this is different experiment type, crop type, यहाँ से सिर्फ वीट को मैं सिलेक्ट करूँगा एंड you will see यहाँ पे ये कोई डिफ्रेंशिएशन नहीं दिखा रहा वीट की, ऐसे ही है, चेक करें। लेकिन ये दो वीट की जो वैल्यूज़ हैं ये स्मॉल लेटर में लिखी हुई हैं, राइट। मैं इसको कॉपी करता हूँ, यहाँ पे पेस्ट करता हूँ, यहाँ पे भी पेस्ट करता हूँ सो मैं सिर्फ वैल्यूज़ पेस्ट करूँगा यहाँ दोनों पे, control V and only values, ताकि कलर वही रहे। मैं इसको कंट्रोल एस करके सेव कर देता हूँ। And try to always remove the filter, वरना आपका डेटा यही कंसिडर होना है जितना सा नज़र आ रहा है। Don't keep your filter on when you are importing the data in R, वरना वही डेटा आएगा जो फिल्टर के अंदर है। मैं इसको बंद करता हूँ, कंट्रोल एस करके इसे क्लोज करता हूँ। Then I will rerun the commands जो मैंने पहले की हैं। यहाँ पे ये वाली मैं दोबारा से डेटा लेके आता हूँ, ठीक है, ये डेटा आ गया। अब देखिएगा रन, ये मैंने किया क्रॉप काउंट, लुक हो गया 81 वीट का। So these kind of errors comes when you use R। R case sensitive होता है, ठीक है, एक्सेल नहीं होता। तो मैंने एक्सेल में बनाया था, it was not the big deal for me. So 650 में ये हो गया। अब पाई क्या करेगा, ये जो क्रॉप काउंट है ना, ये हमारा एक ऑब्जेक्ट बन गया। हमने पाई लिखा और क्रॉप काउंट हमने लिख दिया, ठीक है। फिर लेबल्स हमने दे दिए, कैसे, जो नेम्स हैं क्रॉप काउंट्स के वो हमारे पास आ जाए। फिर उस क्रॉप काउंट के लेबल्स को हमने राउंड कर दिया, कितना, एक वैल्यू के इर्द गिर्द, और परसेंटेज निकाल दी, ठीक है। सो ये बेसिकली क्या करेगा, परसेंटेज वैल्यू लिखेगा। And then we use a colour palette जो आपके डिफाइंड कलर देगी, ठीक है। एंड then आप जो मेन टाइटल है क्रॉप डिस्ट्रीब्यूशन लिख सकते हैं। Let's see कि ये रन होता है कि नहीं होता, then we will see the thing. And अगर आप गौर करें, ये हमारे पास इस तरीके से बन चुका है pie chart, but it's not really a kind of thing जो सही तरीके से हमें नज़र आ रही है, something like this. Let's see. So ये पाई चार्ट है, लेकिन हमारे पास अभी भी कुछ चीज़ें ऐसी हैं जो बिल्कुल कैपिटल हैं, बहुत ज़्यादा बड़ी बड़ी ये नज़र आ रही हैं, और बाकी चीज़ें हमारे पास कम अच्छी नज़र आ रही हैं। सो इसका तरीकाकार क्या होता है, मैंने ggplot2 नहीं यूज़ की अभी, सिर्फ पाई की कमांड यूज़ की है which is built in tidyverse, ठीक है। पाई चार्ट जो बिल्ट इन होता है उसकी कमांड यूज़ की है। मैं यहाँ पे करता हूँ अब use ggplot2 to create the same pie chart. Let's see, हमने सेम पाई चार्ट बनाना है ggplot2 के थ्रू। Let's see हमारे पास क्या होता है। यहाँ पे df आया, ये बेसिकली मेरे पास कोड आया, पहले मैं इसे रन करके देखता हूँ, अगर ठीक चला that's fine, otherwise we will see कि क्या होना है। अच्छा जी, 8 needed but only 7 provided, insufficient value in manual scale, something is wrong here. Let's see, हमारे पास जो वैल्यूज हैं 1 2 3 4 5 6 7, यहाँ पे ओके, मैं यहाँ पे लिख देता हूँ red. Hopefully now it will work. Yes, now it's working fine. So ये हमारे पास पाई चार्ट बन गया and it gives us a value के हमारे पास परसेंटेज और बाकी चीज़ों के अलावा टोटल पाई में से कितनी वैल्यू यहाँ पे आ रही है।
लेकिन अगर आप गौर करें तो ये हमने डेटा फ्रेम से स्टार्ट किया, काउंट काउंट किया उनका, ggplot2 बनाया, x में कुछ नहीं दिया, y में हमने सिर्फ n दिया, n means number, किस चीज़ का नंबर, यहाँ से जो हमारे पास काउंट आया है, फिर उसको फिल कर दिया क्रॉप टाइप के नाम से, ठीक है। अगर मैं यहाँ पे लास्ट पे स्केल मैनुअल ना करूँ, let's see हमारे पास क्या होता है, still we will have a pie chart and automatically colours आएंगे। So that was an optional argument, ठीक है। और अगर आप लैब्स ना दें, यानी कि आप ये दोनों थीम्स और लीजेंड्स वगैरह ना दें, you are still fine to go. समझ आई बात की? सिर्फ लीजेंड की पोजीशन बता रहा था। And then you can see कि हमारे पास जो यहाँ पे थीम वॉइड है, इसकी बजाय आप थीम कोई और भी यूज़ कर सकते हैं। मिसाल के तौर पे हमने ये यहाँ पे प्लॉट बनाया, जियोम बार हमने दिया और उसको हमने कोऑर्डिनेट पोलर के अंदर कन्वर्ट कर दिया, यानी कि बार प्लाट को ऐसे हमने रोल कर दिया एक किस्म का। समझ रहे हैं बात को? पहले बार प्लॉट बनाए फिर उसे रोल कर दिया। मैं आपको दिखाता हूँ कि ये कैसे काम करता है। मैं यहाँ से ये वाली चीज़ सेपरेट कर देता हूँ एंड let's run this. तो ये हमारे पास प्लॉट था, ठीक है। अब मैं क्या करता हूँ, इसको जोड़ता हूँ इसके साथ। अब नेक्स्ट स्टेप क्या हुआ है, ये आपस में रोल हो गया। समझ रहे हैं ना बात को? एक वो जो सिलेंडर को हम जब रोल करते हैं तो पाई बन जाता है, तो ये वही ज्योमेट्री है, मैथमेटिक्स है बेसिक्स, राइट। ये था पहले, फिर ये बन गया। सो ggplot2 कुछ इस तरीके से बना देता है प्लॉट को, सिंपल। और अगर आप देखना चाहें कि ये जो मैंने फंक्शन यहाँ पे यूज़ किया या मुझे बताया गया है ChatGPT के थ्रू, ये क्या करता है, अगर मैं इसको पेस्ट करूँ तो ये बेसिकली आपको काउंट दे देता है। सेम एक डेटा बनाता है क्रॉप टाइप और एन की वैल्यू। ये जो हमने लिखा है ना काउंट की कमांड, ये dplyr package के थ्रू आई है and it gives you crop type and n number of values inside that crop type. अगर आप गौर करें यहाँ पे सिर्फ वीट का मसला नहीं था, राइस का भी मसला आ रहा है। क्या ख्याल है, है ना? So we need to check that rice as well, और उसके अलावा कोई नहीं है। तो मैं दोबारा से वापस जाऊंगा, यहाँ पे GHG को ओपन करूंगा, यहाँ पे जो स्मॉल लेटर के साथ राइस लिखा हुआ है उनको फाइंड करूंगा, कंट्रोल H दबाता हूँ, यहाँ पे RICE इनको रिप्लेस करूंगा RICE के साथ। मैं रिप्लेस ऑल कर देता हूँ, 48 वैल्यूज़ रिप्लेस हुई हैं। क्लोज करता हूँ, इसे बंद करता हूँ, गो बैक टू are, और जितनी भी ऊपर वाली कमांड्स हैं मैं सारी की सारी रन करूँगा। और उसके लिए क्या करते हैं हम, अच्छा इसके दो तरीके हैं, मैं कंट्रोल ए करके रन कर दूंगा, सिंपल, ठीक है। अब यहाँ पे चेक कीजिए, अब हमारे पास राइस जो है वो 48 आ गया, अब हमारे पास खाने भी कम है। So these kind of errors happen, आपने बड़ी गौर से देखना है, राइट। तो इस तरीके से आप जो है वो काउंट प्लॉट बना सकते हैं। सो इसका मतलब ये हुआ point to be noted, अगर आपके पास ये इस किस्म का डेटा मौजूद है, यानी कि लेफ्ट साइड पे आपके पास वैल्यू है, जो नेम्स हैं, राइट साइड पे उनका काउंट है, then it's easy in R to create a count plot, जिसको हम पाई चार्ट भी बोलते हैं, ठीक है। यानी कि बार प्लॉट को हमने रोल कर दिया, ठीक है। और यही तरीकाकार अगर आप गौर करें, अब हम देखते हैं जी यहाँ पे अगर आप गौर करें, यहाँ पे डिफरेंट किस्म की लाइब्रेरीज़ के साथ आप सिंपली भी बना सकते हैं और आप डिफरेंट भी। ये देखें, इन्होंने डेटा फ्रेम पहले बनाया something like this, male and female का, और उसको बार प्लॉट में बनाया उन्होंने पहले। फिर उन्होंने क्या किया, बार को कोऑर्डिनेट पोलर्स, यानी कि दोनों पोलर एंड, आपको पता है ना पोलर एंड्स क्या होते हैं, अगर एक रॉड हो, इसका एक पॉजिटिव एंड है, एक नेगेटिव एंड है, दोनों को ऐसे मोड़ के जोड़ दिया, ठीक है। So that's how you can create a pie chart like this, ठीक है। फिर आप इसके कलर चेंज करने हैं तो ये वाली वैल्यूज़ ऐसे डाल दें, उसी पाई के आगे आगे आप चीज़ों को ऐड कर सकते हैं, थीम्स को यूज़ कर सकते हैं, मिनिमल थीम को यूज़ कर सकते हैं, ग्रे को कर सकते हैं, and then you can do multiple things here. तो ये पाई चार्ट की ये गाइड है, सिर्फ आपको एनोलॉजी समझ आनी चाहिए कि डेटा कैसा दिखना चाहिए मेरा और मैंने चार्ट कैसे बनाना है। एंड अगेन गोज here, यहाँ पे भी वही सेम चीज़ बताई है, ggplot2 और dplyr के थ्रू आप सिंपली बना सकते हैं, इनको अरेंज भी कर सकते हैं, and here you go, you can change different things. And then same अगर आप यहाँ पे जाके भी Pie Charts को देखेंगे, you will have the same exact analogy. और यहाँ पे ggplot2 की इस वेबसाइट के अंदर भी, and also in ChatGPT and other things. This is how you can create a pie chart. जिनको नहीं पता कि पाई चार्ट कैसे बनना है, सिंपलेस्ट वे is कि आप डेटा को नेम्स एंड वैल्यूज़ में कन्वर्ट करें एंड then उस डेटा को यूज़ कर लें, ठीक हो गया, एंड आपका पाई चार्ट जो है वो रेडी हो जाएगा। यहाँ तक होपफुली आपको पाई चार्ट क्लियर हो गया होगा, राइट।